तो गाईज एंटिये ने एक नया अपडेट दियार ये अपडेट ये है कि लोग बोल रहे थे किसा जो सेक्शन B होगा वो क्या सेक्शन B से हम 15 से 15 कुश्चन एटेम कर सकते हैं ऐसा बिलकुल नहीं है एंटिये ने इस पस्ट तोर पे अपने वेव साइट में लिखा है आप देख लीचे जाके वहाँ वेव साइट पे वहाँ पे साफ साफ उन्होंने लिखा है कि 35 कुश्चन जो होगा सेक्शन A का वो बिलकुल कमपलसरी सेक्शन होगा और सेक्शन B में जो 15 कुश्चन है उसमें आप 10 ही कुश्चन कर सकते हैं 11 भी नहीं कर सकते हैं और अगर आप उससे ज़्यादा करते हैं तो जो सुरू के 10 कुस्चन है वही consideration में लिया जाएगा इसका मतलब जो बच्चे चालू बनने की कोसिस कर रहे होंगे जिनकों लग रहा होगा कि मैं वहाँ से 15 कुस्चन एटेम कर लूँगा और इधर कम करूँगा तो यह बेवकुफी हो जाएगी ऐसा करने से आपका रिजल्ट खराब हो जाएगा और कहीं ऐसा ना हो कि NTA आपके कॉफी को पेंडिंग में डाल दे और उसको चेक भी न करे इसलिए एक बार आपसे यह चीज़ जरू बता रहा हूँ कि यह एक्जाम में भूल मत करना, NTA ने सपस्ट तोर पे वहाँ लिखा हुआ है कि सुरू के 15 कुश्चन में 10 कुश्चन जो सुरू आत के हैं वही वैलिड होंगे तो ध्यान रखेगा सेक्षन एक कंपलसरी होगा और सेक्षन बी में केवल और केवल जो है तो NCRT के चीज़ों को बहुत अच्छे से रिवाइज कीज़े, उस पे बेस्ट अबजेक्टिव कीज़े और अगर अबजेक्टिव ना मिले तो चंद्रहासर एप में जो मैंने 22 कुश्चन आपके लिए दिये उस कुश्चन को जरूर सॉल्ब कीज़े और new pattern पे जो मैं chemistry का chapter wise टेस्ट दिया हूँ एक बार उसको जरूर सॉल्ब कीज़े और अपने depth को समझे साथी साथ अगर आपको अपनी speed को increase करना है अगर आप चाहते हो मेरी speed slow है मैं calculation में फस्ता हूँ मिजे reactions ही आप नहीं हो रहे हैं प्रिक्स बताऊंगो आपको बहुत time saving होगा और आपके rank को suddenly enhance कर सकता है तो अगर आप लोगों ने अभी तक वहां नहीं join किया तो जल्दी से जल्दी registration करा लो क्योंकि offer limited है और अभी discount 80% फीका चल रहा है 500 का कोर सिर्फ 100 रुपीज में है और मैं बता दूँ कि पहले ये class जो है वो 3 घंटे का एक ही दिन का event था लेकिन अभी ये class 18 घंटे दिया जाएगा मतलब 6 घंटे physical, 6 घंटे inorganic, 6 घंटे organic और अलग-अलग दीन 2-2 घंटे की class जिसका schedule आज जारी हो सकता है आपके लिए आज साम तक हो सकता है मैं schedule जारी कर दूँ तो आपको बहुत effective class मिलेगा जिसमें physical chemistry के सारे road map formula के बनाये जाएगे inorganic के tricks बताये जाएगे physical के calculation के tricks बताये जाएगे organic के reagent और functions को explain किया जाएगा तो काफी सारे tricks आपके होंगे जिससे कि बहुत जादा question आपका solve हो जाएगा और बहुत कम time में आप quick और super fast revision कर सकोगे तो friends एक बात ध्यान रखिएगा जोग सोर से पढ़ते रहिए result खराब नहीं होना चाहिए आपका result ही आपका भविस्य है और जब तक doctor नहीं बनेंगे उससे नीचे कुछ नहीं सोचेंगे